नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Elite Academy में। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं Vector Algebra. आज क्लास फोर है Vector Algebra की। आज हम लोग समझेंगे कि gradient क्या होता है, gradient को हम कैसे निकालते हैं, gradient की हेल्प से क्या-क्या कंसेप्ट क्लियर होता है, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। ये gradient बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, जिससे, जिसमें प्योर मैथमेटिक्स आता है, जैसे मान लिया जाए tgt pgt या फिर iit jam वगैरह, जेई बीएससी, इन सब में gradient बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जी, gradient से पहले मैं थोड़ा सा रिवाइज यदि कराना चाहूँ आप लोगों को, अभी तक हमने क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ाया, प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट पढ़ाया और ट्रिपल प्रोडक्ट पढ़ाया। ठीक है, ट्रिपल प्रोडक्ट में क्या करते थे, डॉट प्रोडक्ट में क्या करते थे, ये सब चीजें आपको पता है। फिलहाल के लिए यदि मान लिया जाए कोई फंक्शन है एक्स या आर ले लीजिए, ठीक है, आर है X I plus Y J plus Z K. यदि हमें इसका डेरिवेटिव निकालना है, ठीक है, क्या निकालना है, डेरिवेटिव। मान लिया जाए हमको निकालना है D R upon D T, तो जब हम D R upon D T करेंगे तो इसका मतलब है कि इधर सबका अलग-अलग डेरिवेटिव हो जाएगा, D X upon D T I plus D Y upon D T J plus D Z upon D T K. बात क्लियर यहां तक? यदि हमें डेरिवेटिव करना है तो सबका अलग-अलग डेरिवेटिव करेंगे, यहां तक क्लियर है। चलिए इसके बाद <clears throat> एक कंसेप्ट है, एक तो पॉइंट है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, क्या the necessary and sufficient condition, ये डायरेक्ट पॉइंट पूछा जाता है, the necessary and sufficient condition for the vector, कोई vector है ए टी, ठीक है, ए टी का मतलब है कि जो ये ए vector है वो टी फंक्शन में है, टू हैव कांस्टेंट मैग्नीट्यूड।
कांस्टेंट मैग्नीट्यूड। देखिएगा कोई भी vector है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, इतना आपको दे दिया जाएगा, बाकी आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे, ठीक है। तो ज-, the necessary and sufficient condition, जो इसकी नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशन होती है कांस्टेंट मैग्नीट्यूड की, वो होती है यदि हमें ए डॉट मल्टीप्लाई कर दे D A upon D T, यदि हम डी जो ए दिया गया है उसका डिफ्रेंसिएशन करने के बाद ए के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो ये इक्वल हो जाएगा जीरो के, ठीक है, यानी कि ये इक्वल किसका आएगा, जीरो के। देखिएगा ये डॉट प्रोडक्ट है तो इसका निकल के रिजल्ट जो आएगा वो स्केलर आएगा, यानी कि जीरो आएगा। बात क्लियर यहां तक? यह है necessary and sufficient condition for constant magnitude, ये ध्यान रखिएगा, क्या, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड। क्लियर? चलिए नेक्स्ट चलते हैं। एक सेकंड कंडीशन याद रखिएगा, क्या, the necessary and sufficient condition, the necessary and sufficient condition, sufficient condition for, for the vector A T, ठीक है, ए टी का मतलब कोई टी का vector है, टू हैव कांस्टेंट, uh, डायरेक्शन। इस बार कांस्टेंट क्या है, डायरेक्शन, और डायरेक्शन कहां पे होती है, डायरेक्शन होती है, अ, vector प्रोडक्ट में, ठीक है, डायरेक्शन कहां पे होती है, vector प्रोडक्ट में। तो इसका आएगा A cross D A upon D T equal zero. यदि किसी vector की डायरेक्शन कांस्टेंट है, यदि किसी vector की डायरेक्शन कांस्टेंट है तो उसका क्या आएगा, क्रॉस प्रोडक्ट जीरो आएगा। क्या आएगा, क्रॉस प्रोडक्ट जीरो आएगा। बात क्लियर हुई? यदि किसी का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, A vector D A upon D T equal zero है, तो इसको हम बोलेंगे क्या, इसको बोलेंगे कांस्टेंट मैग्नीट्यूड, ठीक है, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड है तो A dot D A upon D T equal zero होगा, और यदि डायरेक्शन मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन कांस्टेंट है तो उसका क्रॉस प्रोडक्ट जीरो होगा। बात क्लियर यहां तक? चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं। उम्मीद है यहां तक बिल्कुल आपको अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है। यूनिट vector क्या होता है, यूनिट vector मैंने आपको पहले ही बता रखा है। यदि ए vector कोई A one I plus A two J plus A three K, आपको इसका क्या निकालना है, कैप। कैप का मतलब क्या होता है, यूनिट vector, ठीक है। यदि आपको इसका यूनिट नॉर्मल vector निकालना है तो यूनिट नॉर्मल vector का जो डेफिनेशन, वो फॉर्मूला होता है, क्या होता है, ए अपॉन ए का मॉडुलस। ये क्या होता है, यूनिट vector. बात समझ आई यहां तक? चलिए जी उम्मीद है यहां तक बिल्कुल जो भी कंसेप्ट बताएगा बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है। <clears throat> चलिए अब बात करते हैं हम gradient पे। gradient क्या होता है, चलिए जी, ग्रेड, इसको ग्रेड एफ भी बोला जाता है, एफ भी बोला जाता है, ठीक है। ये इसको बोला जाता है क्या, डेल, ठीक है, डेल, इसको क्या बोला जाता है, डेल, ठीक है। तो डेल एफ यदि हम इसकी सिंपल मल्टीप्लाई करते हैं तो इसको बोला जाता है क्या, gradient of F, gradient of F. बात क्लियर। अब इसको थोड़ा सा समझिएगा क्या है। जब gradient ऑफ एफ आपसे पूछा जाएगा या फिर ये सैंपल लिया जाएगा, इसको हम क्या पढ़ते हैं, gradient ऑफ एफ। सबसे पहले तो जो ये डेल है ये क्या होता है, डेल इक्वल होता है del upon del X I plus del upon del Y J plus del upon del Z K. Del की वैल्यू होती है del X upon del I A, del Y upon del, del Y upon del J, del Y J, del upon del Z K. Clear यहां तक? चलिए जी, ये होता है डेल की वैल्यू। यहाँ पे दो पॉइंट याद रखिएगा कि जो gradient निकाला जाता है वो हमेशा स्केलर फंक्शन का निकाला जाएगा, ठीक है। हमने क्या बोला कि gradient जो निकाला जाएगा वो हमेशा स्केलर फंक्शन का निकाला जाएगा। बात समझ आई? तो आपको जो एफ दिया जाएगा ये ऑलवेज क्या होना चाहिए, ऑलवेज क्या होना चाहिए, स्केलर होना चाहिए, ठीक है। कोई स्केलर फंक्शन होगा और उसका क्या निकाला जाएगा, gradient निकाला जाएगा। gradient जो निकल के आता है, जो रिजल्ट निकल के आता है, ये हमेशा एक vector फंक्शन होता है। क्या होता है, vector फंक्शन। बात समझ आई? ये क्या होता है, vector फंक्शन होता है, ठीक है, यहां तक। चलिए जी, तो आपको ध्यान क्या रखना है कि जिसका भी आपको gradient पूछा जाए, सबसे पहली बात कि वो क्या होना चाहिए, वो एक स्केलर फंक्शन होना चाहिए। स्केलर फंक्शन होगा और स्केलर फंक्शन का जब आप gradient निकालोगे तो वो निकल के क्या आएगा, एक vector फंक्शन आएगा निकल के, ठीक है। जैसे आपसे कोई भी आपको दे दिया गया एफ कोई स्केलर फंक्शन है, F is a scalar function, अब आपसे पूछा गया इसका gradient निकालिए, तो आप क्या लिखोगे, डेल एफ इक्वल, डेल की वैल्यू क्या होती है, del x, del upon del x i, del upon del y j, del upon del z k. आप सिंपल मल्टीप्लाई करोगे एफ का, तो इसमें हम लिख देंगे del upon del x F I plus del upon del y F j plus del upon del z F k. ये जो रिजल्ट होगा यही आपका क्या होगा, gradient होगा। अब हम यहाँ पे एक क्वेश्चन से समझते हैं। जैसे हमने एफ लिया three x y square z cube, हमने लिया three x y square z cube, ठीक है, यहाँ तक ये इसमें कोई भी vector नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, ये स्केलर फंक्शन है। जब स्केलर फंक्शन है तो आपको क्या निकालना है, gradient निकालना है। तो जब आप यहाँ पे gradient निकालोगे तो क्या आएगा, del upon del x i, del upon del y j, del upon del z k, और इसमें सिंपल मल्टीप्लाई कर देनी है three x y square z cube की। अब आप यहाँ पे क्या करोगे, इसकी मल्टीप्लाई करोगे इसके साथ। इसका मतलब क्या होता है, ये होता है पार्शियल डेरिवेटिव। क्या, पार्शियल डेरिवेटिव, पार्शियल क्या, पार्शियल डेरिवेटिव। पार्शियल डेरिवेटिव क्या होता है कि जो नीचे लिखा होता है फंक्शन में केवल उसी के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करते हैं, बाकी अदर कॉन्स जो वेरिएबल होगा उसको हम एज ए कांस्टेंट लेते हैं, ठीक है। पार्शियल का मतलब होता है कि जैसे यहाँ पे डेल एक्स लिखा हुआ है तो हम केवल एक्स को वेरिएबल लेंगे, जो इस एक्स के अलग वाई और जेड होगा उसको हम एज ए कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। तो हम यहाँ पे इनको कांस्टेंट लेके चलेंगे, ये भी कांस्टेंट है, और जब हम डेरिवेटिव निकालते हैं तो constant term as it is रखी जाती है। तो ये आ जाएगा three y square z cube. जब कांस्टेंट को एज इट इज रखेंगे, एक्स वेरिएबल है, एक्स की पावर वन है, और एक्स का जब हम डेरिवेटिव निकालेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। भाई day, del upon del x, x का जब हम डेरिवेटिव निकालेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। तो ये वन आ गया, यानी कि three y square z cube i, इस आई को मत भूलिएगा, ये आई साथ में रखना है, प्लस। अब यहाँ पे क्या करना है, ये है डेल अपॉन डेल वाई, मतलब आपको वाई के रेस्पेक्ट में करना है, बाकी सब कांस्टेंट। तो वाई स्क्वायर, बाकी सब कांस्टेंट को रखेंगे हम three x y, sorry z cube, three x z cube dot y square का टू वाई जे प्लस। इसी तरीके से जब हम यहाँ पे करेंगे तो केवल जेड के रेस्पेक्ट में करेंगे, बाकी को कांस्टेंट रखेंगे, जेड का आ जाएगा थ्री जेड स्क्वायर के। बात क्लियर यहाँ तक? तो ये क्या आ जाएगा, Three y z square i plus three x y square j two y j, तो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा six x y z cube plus ये आ जाएगा nine x y square z square j. ठीक है, बात समझ आई? gradient कैसे निकाला जाता है? gradient हमेशा एक vector function, sorry scalar function का निकालेंगे और जो निकल के आएगा वो एक vector फंक्शन आएगा। क्लियर? चलिए जी, उम्मीद है ये आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा। gradient में कुछ एल्जेब्रा है उनको याद रखिएगा, जैसे gradient of f plus g equal क्या होता है, gradient of f plus gradient of g. Clear? यदि हम यहाँ पे माइनस करेंगे तो gradient एफ माइनस इक्वल क्या आ जाएगा, gradient of f minus gradient of g. ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल सेम जैसे डेरिवेटिव का जो फॉर्मूला होता है, यदि हम यहाँ पे मल्टीप्लाई का करने लगे एफ जी तो ये आ जाएगा gradient of f g multiply में प्लस एफ मल्टीप्लाई में gradient ऑफ जी। बात क्लियर है यहाँ तक? इसी तरह यदि डिवाइड का यदि हम लिखे एफ अपॉन जी इक्वल क्या होता है, g gradient of f minus f gradient of g और डिवाइड में जी स्क्वायर। ये सब फॉलो करता है जो डेरिवेटिव वाले फॉर्मूले है, ठीक है, डिवाइड वाले, मल्टीप्लिकेशन वाले, जो डेरिवेटिव वाले फॉर्मूले है वो सब इसको फॉलो करते हैं। बात क्लियर? चलिए अब यहाँ पे एक छोटा सा कंसेप्ट और देखेगा gradient के ही रेस्पेक्ट में। जब आपको आर vector दिया जाएगा, ठीक है, आर vector यदि दिया गया है x i plus y j plus z k, आपसे पूछा गया है कि यदि आपको आर vector दिया जाए तो आर का जो मॉडुलस होता है उसको हम क्या लिखते हैं, आर स्क्वायर लिखते हैं, और ये इक्वल होता है x square plus y square plus z square के। अब यदि हम यहां से del r upon del x निकाले, ठीक है, आर का एक्स के रेस्पेक्ट में, तो ये क्या आ जाएगा, यदि हमें आर का एक्स के रेस्पेक्ट में करना हो तो यानी कि del r upon del x निकालना हो तो जब हम इसका करेंगे तो इसका पहले क्या आ जाएगा टू आर और मल्टीप्लाई में del r upon del x equal, इसका करेंगे क्या आएगा टू एक्स, इसका करेंगे जीरो, इसका करेंगे जीरो, क्योंकि पार्शियल डेरिवेटिव का मतलब होता है कि जिस वेरिएबल के रेस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएशन कर रहे हैं केवल उसी को वेरिएबल लेंगे, अदरवाइज सबको हम क्या लेंगे, कांस्टेंट लेंगे। तो ये क्या आ जाएगा, प्लस में जीरो प्लस में zero. Del r upon del x क्या आ जाएगा, ये इसके डिवाइड में आएगा two x upon two r, two से टू कैंसिल, एक्स अपॉन आर। तो याद रखिएगा del r upon del x equal होता है एक्स अपॉन आर। ये आर स्केलर है, क्या है? स्केलर है। तो इसी तरीके से आपको याद रिमेंबर रखना है क्या, del R upon del x क्या होता है, एक्स अपॉन आर। यदि del R upon del Y निकालने लगे तो वाई अपॉन आर। इसी तरीके से del R upon del Z निकालने लगे तो जेड अपॉन आर। ये आपको क्या रखना है, याद रखना है, ठीक है। आगे बहुत से क्वेश्चन में ये यूज होगा। चलिए जी, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। एग्जाम में आप इससे एक क्वेश्चन बिल्कुल जो अभी कंसेप्ट बताने जा रहे हैं, एक क्वेश्चन 100% आएगा। हर एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा, हर एग्जाम में एक क्वेश्चन 100% आएगा। और कुछ नहीं है, एक लाइन का कंसेप्ट है, उसको ध्यान रखिएगा। एक क्वेश्चन जरूर से भी जरूर पूछा जाता है। क्या है कि यदि आपको डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालना पड़े, ध्यान रखिएगा directional derivative, directional derivative, directional derivative. जैसे आप यहां से देखोगे कि डायरेक्शनल मतलब डायरेक्शन है, यानी कि किसी की डायरेक्शन में निकालना है। तो ध्यान रखिएगा जब आपसे डायरेक्शनल डेरिवेटिव पूछा जाएगा तो किसी एक सॉरी स्केलर फील्ड, किसी एक स्केलर फील्ड का पूछा जाएगा और किसी एक vector की डायरेक्शन में पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे कंसेप्ट ये याद रखिएगा, directional derivative, directional derivative of a scalar field F at a point P in the direction, in the direction of a unit vector A cap. जो डायरेक्शनल डेरिवेटिव होता है इसमें आपको एक स्केलर फील्ड दिया जाएगा, उसका डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालना है। किसकी डायरेक्शन में? एक यूनिट vector की डायरेक्शन में। बात क्लियर? किसकी? यूनिट vector की डायरेक्शन में। तो ये होता क्या है? तो ये होता है इक्वल करके del F dot A cap. आपको पहले एफ का gradient निकालना पड़ेगा और gradient के साथ डॉट प्रोडक्ट करनी पड़ेगी ए कैप की। ए कैप का मतलब यूनिट नॉर्मल vector की। बात समझ आई? जैसे हम यहाँ पे क्वेश्चन करते हैं, बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाएगा। आपको एक स्केलर फील्ड दिया गया है, एफ इक्वल दिया गया है three x square plus two y z plus five z x. बात क्लियर? आपको क्या करना है, आपको at a point one one one, one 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 पर इसका डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालना है। In the direction of a vector दिया गया है two i plus three j plus five k. बात क्लियर हुई? आपको क्या निकालना है, इस स्केलर फील्ड का डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालना है एट द पॉइंट 1 1 1 पर, और किसकी डायरेक्शन में, ए कैप की डायरेक्शन में। सबसे पहले जिसकी हम डायरेक्शन में निकालते हैं उसका हमें यूनिट नॉर्मल vector पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? Unit normal vector. तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, इसका यूनिट नॉर्मल vector निकालेंगे। तो ये है यूनिट नॉर्मल vector निकालेंगे, तो यूनिट नॉर्मल vector का फॉर्मूला क्या होता है, ए vector अपॉन ए का डिटर्मिनेट। तो आप यहाँ पे इसका डिटर्मिनेट जब निकालोगे, ऊपर two i plus three j plus five k और डिवाइड में square root of four plus nine plus twenty five. ठीक है, बात क्लियर यहाँ तक। इनको ऐड कर दीजिए, ये कितना आ जाएगा, ये थर्टीन आएगा, थर्टीन में ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे थर्टी एट, तो ये आ जाएगा, अ, two i plus three j plus five k upon में थर्टी एट का स्क्वायर रूट। क्लियर, ये है ए कैप। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए gradient of F. Gradient of F निकालने के लिए क्या करेंगे, del upon del x i, del upon del y j, del upon del z k, multiply में three x square two y z plus five z x. Clear, ये जेड है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पे आपको निकालना है, पहले इसकी कंप्लीट की मल्टीप्लाई आप यहाँ पे करोगे, लेकिन मल्टीप्लाई करने के साथ आपको क्या करना है, x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है। तो जब हम इसका x के रेस्पेक्ट में करेंगे क्या आएगा, सिक्स एक्स, इसका करेंगे जीरो, इसका करेंगे five z plus five z i. बात क्लियर हुई। प्लस y के रेस्पेक्ट में ये जीरो, y के रेस्पेक्ट में टू जेड आएगा, यहाँ पे y नहीं है तो जीरो j, प्लस इसका करना है z के रेस्पेक्ट में, ये जीरो, z के रेस्पेक्ट में टू वाई, z के रेस्पेक्ट में five x k. Clear, at a point one one one, तो क्या आ जाएगा, del F one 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 पर क्या निकल के आएगा, आपको वन वन वैल्यू रख देनी है, तो, अ, six plus five eleven i हो जाएगा, प्लस टू जे हो जाएगा, प्लस सेवन के हो जाएगा। बात क्लियर। और जो gradient का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, gradient का फॉर्मूला होता है वो सॉरी डायरेक्शनल डेरिवेटिव होता है gradient of F dot A cap. तो gradient ऑफ एफ क्या निकल के आया, gradient ऑफ एफ है, अ, eleven i two j plus seven k, eleven i plus two j plus seven k, और इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करनी है किसकी, इसके साथ डॉट प्रोडक्ट किसकी करनी है, ध्यान दीजिएगा, Two i plus three j plus five k upon square root of thirty eight. क्या करना है, two i, two i plus three j plus five k और अपॉन में स्क्वायर रूट ऑफ थर्टी एट। बात क्लियर हुई। डॉट प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट आपको याद हो तो हमें आई का आई के साथ करना था, जे का जे के साथ करना था, के का के के साथ करना था। तो ये क्या आ जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे ट्वेंटी टू प्लस टू की मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे सिक्स प्लस सेवन की मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे थर्टी फाइव अपॉन में square root of thirty eight equal क्या आ जाएगा, इसको आप क्या कर देना है, ऐड कर देना है। इन दोनों को ऐड करेंगे क्या आ जाएगा ट्वेंटी एट, और ट्वेंटी एट में थर्टी फाइव ऐड करेंगे, एट फाइव कितना होगा thirteen, one carry six upon root thirty eight. यही आपका आंसर होगा। बात समझ आई, यही आपका क्या होगा, डायरेक्शनल डेरिवेटिव होगा। ठीक है, चलिए उम्मीद है डायरेक्शनल डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं, gradient कैसे निकालते हैं, ये सब चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। ठीक है, इस पर हम डिटेल क्वेश्चन जब करेंगे वो क्वेश्चन प्रैक्टिस में करेंगे। यहाँ पे केवल, अ, कंसेप्ट था, कंसेप्ट उम्मीद है आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुआ होगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट, कंसेप्ट के साथ। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगे, आपको जो भी सुझाव देने हो, जो भी आपको प्रयास अच्छा लगे, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक देखते रहिएगा Elite Academy.